Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलते रहेंगे। assessment के बारे में हमारा टॉपिक चल रहा था, तो आज की वीडियो में हम assessment के इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, assessment की Importance के बारे में बात करेंगे और assessment के प्रिंसिपल्स के बारे में बात करेंगे। assessment को हिंदी में हम आंकलन कहते हैं, ठीक है। अब आंकलन जो है या assessment जो है उसका किस किस पे क्या क्या प्रभाव पड़ता है, क्या क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, तो उसका इफ़ेक्ट टीचर और स्टूडेंट्स दोनों पे ही पड़ता है। assessment जो है वो कितने टाइप का होता है वो आप जाकर के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। Assessment of learning सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहाँ जाकर के चेक कर सकते हैं। हमने बहुत सारे टाइप्स ऑफ assessment पढ़े हैं, तो उन्हीं assessment के बेसिस पे इफ़ेक्ट होता है assessment का। assessment का प्रभाव टीचर और स्टूडेंट्स दोनों पे ही पड़ता है, क्योंकि assessment जब हम करते हैं, जब एक टीचर बच्चे का assessment कर रहा है, मतलब वो ये जान रहा है कि जो चीज़ें उसने क्लासरूम में बच्चे को पढ़ाई थी वो बच्चे को कितनी समझ में आई हैं। एक तरीके से यहाँ पे टीचर को भी अपना जो उसने पढ़ाया है उसका फीडबैक मिलता है और स्टूडेंट की लर्निंग का भी पता चल जाता है। एक तो ये पता चलता है कि टीचर ने जो पढ़ाया है वो सही पढ़ा रहा है या नहीं पढ़ा रहा है, या फिर एक टीचर को और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है या नहीं है। और साथ में ये भी पता चलता है कि जो चीज़ उसने पढ़ाई है वो स्टूडेंट को कितनी समझ में आ रही है, या उसे और ज़्यादा कुछ टीचिंग एड्स को ऐड करने की ज़रूरत है या अपना वे ऑफ टीचिंग बदलने की ज़रूरत है। तो ये जो assessment है ये दोनों को ही इफ़ेक्ट करता है और पॉजिटिवली ही हमें फीडबैक्स मिलते हैं। अब बात करते हैं assessment की Importance की। हमें assessment क्यों करना चाहिए क्लासरूम के अंदर? क्योंकि assessment करने से स्टूडेंट की एबिलिटीज़ का पता चलता है, स्टूडेंट के इंटरेस्ट का पता चल जाता है, क्या डिफ़िकल्टी स्टूडेंट को आ रही हैं लर्निंग में वो पता चल जाता है, और इवन टीचर को भी डिफ़िकल्टीज़ का पता चलता है जो उसकी टीचिंग में आती हैं। साथ में टीचर को अपनी वीकनेसेस का भी पता चलता है और स्टूडेंट की वीकनेसेस का भी पता चलता है, क्वालिटीज़ का पता चलता है स्टूडेंट्स की। और assessment से बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट में भी मदद होती है। टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप भी बिल्डअप होता है, क्योंकि टीचर और स्टूडेंट हैं आपस में क्वेश्चन आंसर्स पूछते हैं, थोड़ा इंटरेक्शन होता है, तो एक कॉर्डियल रिलेशनशिप डेवलप होता है, नॉर्मल एटमॉस्फेयर हो जाता है। साथ में फीडबैक तो मिलता ही मिलता है, टीचर को स्टूडेंट के बारे में फीडबैक मिलता है और टीचर को अपनी टीचिंग के बारे में भी फीडबैक मिलता है। साथ में assessment करने से टीचर का खुद का डेवलपमेंट भी होता है।
अब देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ असेसमेंट के बारे में। असेसमेंट करने से हमें वैलिड रिजल्ट्स मिलते हैं, मतलब वो चीज़ वैलिड होती है क्योंकि वो हम कोई ना कोई टेस्ट लेकर के बच्चे को असेस कर रहे हैं, उसको मार्क्स दे रहे हैं। प्लस जो असेसमेंट होता है वो सफिशिएंट रिजल्ट्स लेकर के आता है, फेयर रिजल्ट्स हमें मिलते हैं और ये ऑथेंटिक वे है क्योंकि ये एविडेंसेस भी देता है और ये प्रूवन फैक्ट है क्योंकि हमारे सामने चीज़ हो रही है, हमें इमीडिएट असेसमेंट भी मिलता है, इमीडिएट फीडबैक भी मिलता है, इसलिए ये प्रूवन भी है। साथ में ये सेफ़ भी है और मैनेजेबल भी है क्योंकि आप सेफली अपने क्लासरूम में बच्चों का असेसमेंट कर सकते हो और अगर आपको कोई डिफ़िकल्टी आ रही है तो आप फ्लेक्सिबल तो ये है ही, तो मैनेज भी कर सकते हो। प्लस ये करंट चीज़ों पे बेस्ड होता है, रिसेंटली आप कर सकते हैं, करंटली आप कर सकते हैं। ये रिलायबल रिजल्ट्स आपको देता है जो रियल होते हैं। साथ में आपकी कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप करने में मदद करता है और साथ में ये लर्निंग में भी मदद करता है और डेवलपमेंट में भी मदद करता है। तो ये सारे इसके प्रिंसिपल्स भी हैं और इसके Importance में भी ये पॉइंट्स आ सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिएगा।